नमस्कार, मैं Erabhishekraj, CEO founder Easy Way Global. दोस्तों, railway recruitment बोर्ड के तरफ से असिस्टेंट लोको पायलट के लिए 5000 लगभग पदों पे भर्ती निकाली गई है। छप्पन सौ छियानवे पद है। और ये न्यूज देखने के बाद हम स्तंभ रह गए थे और मुझे लगता है कि पूरे देश के जितने भी फैकल्टी हैं, टीचर्स हैं या छात्र हैं, सब दुखी हैं इस बात को लेके कि उन लोगों के साथ बहुत बड़ा धोखा किया गया। धोखा मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि हम लोगों को ऐसा उम्मीद ही नहीं था कि इतने बड़े पद पे बैठे हुए लोग ऐसी बातें करेंगे। खुद राज्यसभा में और लोकसभा में माननीय रेल मंत्री की तरफ से बयान दिया गया था कि हमारे रेलवे में लगभग डेढ़ लाख पद खाली है और उस पर कई फैकल्टी ने वीडियो भी बनाया था और आज तक न्यूज चैनल पे, जो कि राष्ट्रीय चैनल है एक देश का, उस पे भी ये न्यूज चलाया गया था कि रेलवे में डेढ़ लाख पद खाली है, जिस पे बहुत जल्द भर्ती आ सकती है। और जब भर्ती आई तो ऊंट के मुंह में जीरा, मात्र छप्पन सौ छियानवे पदों पे भर्ती निकाली गई। तो आ, देश के जो छात्र हैं किस पे भरोसा करें? देश के जो रेल मंत्री हैं उनका ये बयान क्या गलत है? क्या राज्यसभा में उन्होंने केवल ये झालासा दिया था? हमें लगता है कि इतने पद, इतने बड़े पद पे, प्रतिष्ठित पद पे बैठे हुए व्यक्तियों को सोच समझ के अपना बयान देना चाहिए। अगर आपकी बातों में ये धोखा झलकता है तो हमारी बातों में भी धोखा झलकेगा, इस चीज को भी आप लिख लीजिए। युवाओं को धोखा देना, बरगलाना ये अच्छी बात नहीं होती है। देश का भविष्य है युवा, और पता नहीं होगा आपको, आप तो मिनिस्टर हैं, किस कठिनाई में, किस परेशानी में और कहां कहां से बच्चे पैसा इकट्ठा करके पढ़ते हैं इस उम्मीद के साथ कि हमारे रेल मिनिस्टर जी ने बोले हैं कि डेढ़ लाख भर्ती आने वाली है, और उसमें से मात्र पिछला रिकॉर्ड भी तो देख लेते कितनी भर्ती आती थी, आप कितना दिए हैं, कोई तुलना ही नहीं है। और खासकर आईटीआई के छात्र, एक बार पूरा इतिहास उठा के देख लीजिए कि आईटीआई के छात्र कैसे होते हैं, कहां से बिलोंग करते हैं। रिक्शा वाले होते हैं, गरीब घर के होते हैं, जिनके गांवों में खेत नहीं है, दूसरों में मजदूरी करते हैं, उनके बच्चों के साथ आपने छलावा किया है और ये छलावा भारी पड़ेगा, इसलिए क्योंकि ऊपर वाला देख रहा है। आपको वोट बैंक की राजनीति करनी है, करिए, कोई दिक्कत नहीं है। छात्र किसी पार्टी के नहीं होते, ना फैकल्टी छात्र कोई किसी पार्टी से कोई मतलब नहीं होता है, लेकिन उसका अपने भविष्य से जरूर मतलब होता है। उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ करने का अधिकार आपको किसी ने नहीं दिया है। पांच साल से 2018 के बाद, 2018 के बाद आपने 2024 में भर्ती दिया है एएलपी का। ये गैप देखते हैं ना, आपके पास कैलेंडर है ना कुछ है, और कर्मचारी रिटायर नहीं हो रहे हैं। आप ही के न्यूज़पेपर में ये छापा है, 2023 का न्यूज़पेपर में, हिंदुस्तान का न्यूज़पेपर में छापा है, देश का न्यूज़पेपर है, राष्ट्रीय न्यूज़पेपर है। देखिए कितने लोग सेवानिवृत्त हो रहे हैं, रिटायर हो रहे हैं, सारा का डेटा यहां पर दिया हुआ है। लगभग 2019 में बासठ हजार लोग रिटायर हुए थे, क्या इसमें एएलपी वाले रिटायर नहीं होते? बासठ हजार दो हजार उन्नीस में रिटायर हुए, 2020 में बासठ हजार, बासठ हजार दो सौ बेरासी, दो हजार इक्कीस में छप्पन हजार, दो हजार बाईस में इकतालीस हजार और 2023 में छत्तीस हजार। सारी की संख्या अगर जोड़ा जाए तो देखिए 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख लोग रिटायर हो चुके हैं। कब से? 2019 से लेकर अभी तक 3 से 4 लाख लोग रिटायर हो चुके हैं, फिर भी आपके पास भर्ती नहीं है। और संसद भवन में क्यों बोले थे आप कि मेरे लाख, मेरे पास 1.5 लाख भर्ती है, कहां गई भर्ती आपकी? इसीलिए सभी छात्रों से मैं आह्वान करता हूं कि आप लोग ट्विटर कैंपेन में आइए, आपने अपना मुद्दा उठाइए, आपकी ये परेशानी है और हम आपके साथ हैं, जितने भी फैकल्टी हैं देश के सब लोग साथ में हैं, आवाज उठाना पड़ेगा। सब लोग अपना एक वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड करिए, टैग करिए कि भाई मेरे साथ ये प्रॉब्लम है। अगर आपको लगता है कि प्रॉब्लम है तो ये अपलोड करना चाहिए। हमारा फंडामेंटल राइट्स है कि हम अपनी, हम अपने समस्याओं को देश के प्रधानमंत्री हो या रेल मिनिस्टर उनके सामने उठा सकते हैं, हम अपनी परेशानी को बता सकते हैं, बोल सकते हैं, तो बोलना पड़ेगा। जब तक आप नहीं बोलेंगे समस्या का समाधान नहीं होने वाला है। तो आप शॉर्ट वीडियो बनाकर अपलोड करिए, नहीं कर पा रहे तो मेरे पास भेजिए, हम अपलोड कर देंगे। हमारे हेल्पलाइन नंबर पर भेजिए, व्हाट्सएप पे हम अपलोड करेंगे आपका वीडियो, क्योंकि परेशानी समझ में आनी चाहिए कि समस्या है और समस्या सबके साथ है, इस बात को भी सूचना हमारे मंत्री तक पहुंचनी चाहिए। और इसके लिए हम लोग ट्विटर पे आज 20 जनवरी, मतलब आज 20 जनवरी को, 20 जनवरी को सुबह 10 बजे, सुबह 10 बजे हम लोग ट्विटर पे कैंपेन करने वाले हैं। और ट्विटर पे जो कैंपेन होगा उसका हैशटैग होगा इंक्रीज railway ALP vacancy. आई बड़ा है, आर बड़ा है और एलपी बड़ा है, वी बड़ा है, देख लीजिएगा कैपिटल में है। और गिव एज रिलैक्सेशन भी ट्विटर हैशटैग रहेगा, लेकिन सबसे पहले ऊपर ये होना चाहिए। और क्या करना है, अगर ट्वीट नहीं कर पा रहे हैं तो हमारा ट्विटर हैंडल जो है इंजीनियर Er.abhishek Raj, इसको फॉलो कर लीजिएगा, रीट्वीट जरूर करिएगा, ठीक है। और सभी लोगों को इसमें शामिल होना पड़ेगा, सभी लोग इस पे लगातार, ये नहीं कि केवल 20 जनवरी को 10 बजे नहीं, ये डेली का काम है। आप अपनी समस्या को हमारे जो मंत्री जी हैं, हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, हमारे जितने भी बड़े लोग हैं जो युवाओं की बात करते हैं, उन तक अपना मैसेज को पहुंचाइए कि हमारे साथ ये गलत तरीके से पेश किया गया है, ये गलत चीजें हैं, क्योंकि आपको बयान नहीं देना चाहिए, बोल देना चाहिए था राज्यसभा में कि भाई हमारे पास सीट नहीं, हम भर्ती नहीं देंगे। तो सब लोग इसमें हिस्सा होंगे और जोर शोर से इस पर काम करना है, ठीक है। चलिए, और भी इस पे बहुत सारे वीडियो आएंगे, थोड़ा सा हम बाहर थे इसकी वजह से वीडियो नहीं बना पाए, क्षमा चाहता हूं, लेकिन हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। इस पे जितना हो सकेगा हम अपनी आवाज को बुलंद करेंगे और सरकार तक शांतिपूर्ण तरीके से इस बात को जरूर पहुंचाएंगे कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ये गलत तरीका है। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।